बजरंग दल मुर्दाबाद आज दो पहर दिक्षा घुमी से बजरंग दल को खदेड़ा है हम बेट करवादियों ने विचित्र सी इस्थिती बन गई थी तब जब बजरंग दल के लोग दिक्षा भूमी से अयोध्या तक एक बाईक रैली निकालना चाहते थे और इसके लिए उन्होंने एक पॉम्प्लेट भी निकाला था कुछ दिन पहले ही उन्होंने निकाला था और निश्चित रूप से उन्होंने दिक्षा भूमी के उस प्रबंधन कमीटी से जरूर इसकी अनुमति ली होगी क्योंकि उसमें बाकायदे दिक्षा भूमी से अध्या तक का पूरा कारिक्रम तै था जैसे ही ये पॉम्प्लेट बाहर आता है वैसे ही तमाम आमवेटकरी जो संगठन है नाकपुर के वो एक्टिव हो गए और उन्होंने दिक्षा भूमी कमीटी से ये अनुरोद किया और साथ ही उन्हें ये इस बात की चेतावनी भी दी कि अगर यहां से इस प्रगार की बाई करे ली अध्याखास हो से बजरंग दादवारा अगर निकाली जाती है तो ये बिलकुल भी अमेटकरी जनता सहन नहीं करेगी और इस आशे का एक पत्र उन्होंने दिक्षा भूमी को दिया इसके कुछ दिन कुछ समय बाद जो है इस में सुरे ससाई भी शामिल हो गए जो खुद भी एक दिक्षा भूमी के जो कमीटी मेंबर है उन्होंने भी इसका विरोध किया और आज तो ये ऐसी इस्थिती बन गई जब ये बजरंग दल वाले वहां आकर वहां से अपनी बाइक रैली निकालना चाहते थे एक लंबी यात्रा होंने करनी थी वो बाइक रैली जब निकालना चाहते थे तब वहां से अमबेटकर वादियों ने उन्हें खदेर दिया और बजरंग दल वालोंने कुछ दूरी पर दिक्षाभुमी से कुछ दूरी पर जाकर वहां पर अन्ना भाव साथे जो चौक है वहां पर जाकर उन्होंने ये बाइक रैली का शुबारम किया उन्होंने वहां से बाइक रैली निकाली लेकिन वहां भी इसका विरोध लगातार आम बेट करवादियों द्वारा जारी रहा और वहाँ पर उन्होंने बुद्ध बंदना ले आज बजरंग दल वाले बुद्ध बंदना क्यों ले रहे हैं कि विचारनी विशाय इसलिए है क्योंकि अब एलेक्शन आ रहे हैं और ये आज का जो आज की जो ये घटना है आज का जो ये पूरा जो वाक्या था इसको अगर आप इस पर गवर करते हैं तो ये पूरी तरह से राजनीती से उर्पोत था और इसी वजह से आम बेट करवादियों ने वहाँ से उनको जम कर खदेड़ा है और आज जो है उन्होंने दिक्षा भूमी प्रबंधन कमिटी कुप पर भी यारोप लगाए और उसके खिलाब भी उन्होंने जम कर नारे बाजी की कि आखिर क्यों और किस वजह से उन्हें यहां से रैली निकालने की अनुमती दी गए आप भी देखिए बत्रंअ मुझात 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 मुझात